तो हेलो एवरीवन, कैसे हो? फिर से एक नई वीडियो के अंदर स्वागत है। तो आज का मेरा वीडियो का टॉपिक ये है कि पावर स्टीयरिंग और मैनुअल स्टीयरिंग में क्या डिफरेंस होता है, कौन सा अच्छा होता है, क्या डिसएडवांटेजेस हैं, क्या फ़ायदे हैं, यानी कि क्या एडवांटेजेस हैं, क्या डिसएडवांटेजेस हैं। तो मैं आज आपको ये बताऊँगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो देखो, ये पावर स्टीयरिंग होता क्या है, सबसे पहले आप इसका मीनिंग समझो। दो शब्द हैं, पावर और स्टीयरिंग। पावर से, पावर का मतलब है कि पावर शक्ति, यानी कि इसके अंदर पावर, यानी कि इसके अंदर शक्तिशाली ज़्यादा है, यानी कि शक्तिशाली है स्टीयरिंग व्हील, पावर पावर है इसके पास खुद की। और जो मैनुअल स्टीयरिंग होता है, मैनुअल यानी कि मैनुअल आपको पता ही है, हाथ से जो अपने आप ही कंट्रोल करना हो। तो देखो जो पावर स्टीयरिंग होता है ये क्या होता है, पावर स्टीयरिंग ये होता है कि इसकी पूरी असेंबली है, मोटर वगैरह है, स्टीयरिंग रोड है, फिर कनेक्ट है ये उसके साथ सारा। तो एक बार ये मैं आपको असेंबली दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे पूरी असेंबली है इसकी, यहाँ से लेके फिर नीचे रोड वगैरह, फिर ये एक्सल के साथ कनेक्ट है, जो टायर मुड़ते हैं उनको हेल्प करता है। यानी कि कहने का मतलब है कि दोनों इसके साथ कनेक्ट है, जो हमारे व्हील्स होते हैं ना, एक इधर एक इधर, तो उसके साथ कनेक्ट है। तो अब देखो पावर स्टीयरिंग ये होता है, जब गाड़ी बंद होती है तो देखो बहुत हार्ड है, मैं आपको पूरा नहीं मोड़ के दिखा रहा, बुश के ऊपर इसके ऊपर असर पड़ता है। तो ये देखो ये हार्ड होता है और ये लॉक हो गया क्योंकि इसके अंदर चाबी नहीं लगी हुई थी। तो चलो अब इसको करते हैं हम अनलॉक। अनलॉक करने के लिए क्या करना होता है, थोड़ा सा मोड़ना होता है, फिर ये ऑन हो गया। तो अभी भी हार्ड है ये। तो जब स्टार्ट करेंगे गाड़ी बिल्कुल सॉफ्ट। अभी देखो एक उंगली से भी नहीं मुड़ रहा, मैं अपनी पावर लगा रहा हूँ और मैं पूरा पूरा नहीं मोड़ रहा इस मोड़ रहा इसको, क्योंकि इसके बुश ख़राब हो जाते हैं। तो चलो जब हम स्टार्ट करेंगे तो क्या होता है, जो हमारी ब्रेक होती है और ये होता है, ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाती हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इसके अंदर फ्लूइड डली होती है, पावर स्टीयरिंग फ्लूइड, और वो कनेक्ट होती है हमारी मोटर के साथ। तो जब हम गाड़ी को ऑन करते हैं, मोटर स्टार्ट होती है, फ्लूइड सारे में जो इसका पाइप होता है फ्लूइड वाला, उसके अंदर यानी कि पंप होता है जो, वो सप्लाई करती है इसको। फिर ये क्या होता है, जो ये पंप जो प्रेशर बनाता है वो टायरों को भेजता है, तभी टायर मुड़ पाते हैं हमारे। यानी कि अगर ये प्रेशर ही ना बनाए ना इसकी, अगर इलेक्ट्रिक पावर स्टीयरिंग मोटर अगर इसकी ख़राब हो जाए तो बिल्कुल भी काम नहीं करेगा, यानी कि टायर तो मुड़ेंगे पर वही हमें एफर्ट बहुत ज़्यादा लगाने पड़ेंगे। तो देखो जब हम स्टार्ट करते हैं तो क्या होता है, तो देखो स्टार्ट करी कार, कर लिया हमने। तो अब देखना क्या आएगा, हैंड ब्रेक खोल लेता हूँ क्योंकि गाड़ी इधर उधर सरकती है फिर, क्योंकि टायर लोग होते हैं ना पीछे। एसी ऑन कर लेते हैं, तो ऑन कर लिया। तो एसी इसलिए करा क्योंकि गर्मी लग रही थी, कोई रीज़न नहीं है इसका। चलो ऑन कर ली। तो अब देखो अब क्या है, बिल्कुल सॉफ्ट, कोई आवाज़ नहीं है स्टीयरिंग में, कोई कुछ नहीं है, एक उंगली से भी कर ले। देखा आपने?
अभी तो थोड़ा सा हार्ड है ये। अभी इसलिए हार्ड है क्योंकि अभी गाड़ी चल नहीं रही। तो अभी इतना भी हार्ड नहीं है, आपको मैंने दिखा दिया, एक उंगली से भी कंट्रोल हो रहा है। तो और जब हम गाड़ी आगे बढ़ाते हैं तो और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है। अब बिल्कुल सॉफ्ट है क्योंकि मैंने क्लच छोड़ रखा ना। अब ये बिल्कुल सॉफ्ट है। जो आवाज़ थी ना थोड़ी सी खड़कने की, वो इसलिए थी क्योंकि हैंड ब्रेक लगी हुई थी इसकी। अब देखो, अब नहीं आ रही क्योंकि हैंड ब्रेक खोल रखी है। तो अब बिल्कुल सॉफ्ट काम कर रहा है ये, इसको कोई भी मोड़ लेगा। थोड़ा सा लोड भी लेती है कार क्योंकि हज़ार सीसी का इंजन है, थ्री सिलेंडर है तो थोड़ी सी रेस देनी पड़ती है इसके अंदर। अब मैंने हैंड ब्रेक अप्लाई करी, थोड़ी सी सही से गाड़ी नहीं खड़ी हुई एक तो थोड़ा सा आगे करके फिर पीछे करना पड़ेगा मेरे को। तो आपने देखा हैंड ब्रेक लगी थी, इसलिए थोड़ा सा लोड ले रही थी, इसलिए थोड़ा वाइब्रेट कर रहा था इंजन, अब नहीं कर रहा क्योंकि अब खड़ी है गाड़ी बिल्कुल ओके। तो दिखाने का मतलब ये था कि जब गाड़ी चलती है तो और भी सॉफ्ट हो जाता है, और अब खड़ी है तो तब भी सॉफ्ट है। और जो मैनुअल होता है, हालाँकि अब मेरे पास अवेलेबल नहीं है, आपको पता ही होता है मैनुअल क्या होता है, उसके अंदर कोई मोटर नहीं होती, कोई कुछ नहीं होती, सीधा ही कनेक्ट होता है वो हमारा उसके साथ जो हमारे रोड होती है, यानी कि जो रोड होती है वो एक्सल के साथ कनेक्ट होती है। इसके अंदर कोई, यानी कि मैनुअल होता है, उसके अंदर कोई वो नहीं होती, मोटर कोई फ्लूइड नहीं होती, इसलिए आपने देखा होगा वो कितना ज़्यादा मुड़ता है, या यानी कि हमने टर्न लेना होता है तो वो हमें बहुत ज़्यादा मोड़ना पड़ता है क्योंकि उसके अंदर पावर स्टीयरिंग नहीं है। पावर स्टीयरिंग हमारे एफर्ट को कम कर देता है, ह्यूमन एफर्ट को, यानी कि हमें ज़्यादा शक्ति नहीं लगानी पड़ती मोड़ने के लिए, एक उंगली करी गाड़ी मुड़ गई। और आपने देखा होगा जब थोड़ी सी कम स्पीड में होती है बीस तीस की, तब हमें थोड़ा सा ज़्यादा मोड़ना पड़ता है। और जब गाड़ी चली जाती है साठ सत्तर पे, तो जब लेन भी चेंज करनी होती है ना, बस इतना सा मोड़ना होता है। अगर उससे ज़्यादा मोड़ दिया ना, पता भी नहीं चलेगा गाड़ी कब चलेगी खेतों के अंदर, यानी कि इतना कम कर देता है एफर्ट्स को, ह्यूमन एफर्ट्स को कम कर देता है, जिससे कि हमें स्मूथ ड्राइविंग मिल सके, यानी कि मज़ा आए ड्राइविंग करने में भी। जो मैनुअल होता है उसके अंदर ऐसा कुछ नहीं होता, यानी कि फ्लूइड वगैरह कुछ नहीं डली होती, उसके अंदर कोई मोटर नहीं होती, सीधा रोड डली हुई है, वो हमारे एक्सेल के साथ कनेक्ट है, इसलिए हमें डबल पावर लगानी पड़ती है। उसके अंदर आपने देखा होगा कोई ट्रक वगैरह होते हैं तो उनको अगर मोड़ना भी है ना थोड़ा सा, तो आपने देखा होगा वो पूरा स्टीयरिंग पहले घुमाते हैं, ठीक है, फिर उनका जाके कोई ट्रक मुड़ता है। और अगर कार मोड़नी है तो बस स्वाइप किया, चलो इधर, यानी कि टर्न किया इधर।
तो आपको अब पता चल गया होगा कि क्या होता है पावर स्टीयरिंग में अंतर और मैनुअल में क्या होता है। तो चलो अब मैं आपको बता देता हूँ इसके एडवांटेजेस क्या है पावर के। पावर के Power Steering के एडवांटेजेस ये हैं, एक तो ह्यूमन एफर्ट्स को कम कर देता है बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा क्या बिल्कुल ही कर देता है, बस हमने मोड़ना है तभी लगाना पड़ता है, कोई वो नहीं कि हमें बहुत पावर लगानी पड़ रही है। दूसरा ये गाड़ी टर्न बहुत जल्दी ले लेती है क्योंकि एकदम स्टीयरिंग मुड़ जाता है। तीसरा ये, तीसरा सबसे मेरा फेवरेट है जो इसका पॉइंट है वो ये है कि auto return, auto return centre ability इसकी बहुत बढ़िया है। मैं कह रहा हूँ कि ब्रेजा जैसी है इसकी, क्योंकि मारुति की में कहते हैं ना कि वैगनार की, आल्टो की, इग्निस की बिल्कुल भी वो नहीं है सेंटर एबिलिटी और स्टीयरिंग रिस्पॉन्स नहीं है उसकी भी। चलो एक वीडियो बनाऊंगा, आपको दिखाऊंगा मैं ऑटो रिटर्न कैसे करते हैं और आपको दिखाऊंगा कि रिस्पॉन्स क्यों नहीं देता वो। देखते जाओ। अभी थोड़ा सा मैं एक तो बिजी भी हूँ और थोड़ा सा टाइम नहीं निकाल पा रहा कि मैं गाड़ी लेके जाऊँ, अभी मैं थोड़ा सा फ्री हूँ तो इसलिए वीडियो बना रहा हूँ। आगे आगे देखना है अभी तो कैसी वीडियो आएगी लाजवाब, उन्हीं की प्लानिंग सी चल रही है थोड़ी, और थोड़ा सा सेटअप भी नहीं है मेरे पास, मैं अकेला ही पर्सन हूँ जो वीडियो यानी कि बनाता हूँ, फिर उसको पोस्ट करता हूँ, एडिट करना वगैरह। तो मैं एक सिंगल मैन हूँ मेरी टीम में, जो मेरा चैनल है Mechanical Nanda, उसमें कोई इन्वॉल्व नहीं है, सिर्फ कल्ला मैं ही हूँ। तो देखो थर्ड पॉइंट बता रहा था मैं आपको, उनको छोड़ो चलो कर लूँ तो। तो देखो थर्ड पॉइंट होता है सेंटर एबिलिटी। सेंटर एबिलिटी यानी कि auto return, sorry auto return centre ability वो होता है कि जब हम स्टीयरिंग मोड़ते हैं फिर गाड़ी को बढ़ाते हैं आगे तो अपने आप ऑटोमेटिकली अपने आप वापस आ जाता है सेंटर में। वो एक तो तब आएगा जब व्हील अलाइनमेंट सही होगी और जब मोटर वगैरह सही होगी, बुश वगैरह जो होते हैं स्टीयरिंग के, और एयर प्रेशर सही होएगा। फोर्थ ये देखने में बहुत अच्छा लगता है Power Steering, आप देखो कितना अच्छा है इसका। हालांकि अब इसके अंदर स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल वगैरह नहीं है। जो अब आ रहे हैं स्टीयरिंग व्हील बहुत अच्छे होते हैं मारुति के, यानी कि सारी गाड़ी के अच्छे होते हैं क्योंकि Power Steering होता है उनमें। आपने देखा होगा जो ट्रक वगैरह होते हैं उनके कैसे होते हैं, सिर्फ इतना बड़ा तो उनका वो होता है स्टीयरिंग व्हील, फिर उसके ऊपर बस एक ऐसे पट्टी जा रही होती है, यानी कि जो हमारा ऐसे हॉर्न पैड है ना उसके अंदर बस ऐसे जा रही होती है। तो एक तो वो देखने में ही बकवास लगता है, और ये देखो कितना स्टाइलिश है, हालांकि इतना भी नहीं है, मेरे को सही लगता है जैसे कि इसकी प्राइसिंग है ना, और उस हिसाब से 2014 के हिसाब से सही है। लास्ट इसका जो एडवांटेज है वो ये है कि आपने देखा होगा जो यानी कि थोड़ा सा उबड़ खाबड़ रास्ते में गाड़ी चलती है, यानी कि कैसे कहूँ आपको, छोटे मोटे गड्ढे होते हैं, तो उनके अंदर आपने देखा होगा जो मैनुअल गाड़ी होती है ना, तो उनको क्या करना पड़ता है, यानी कि अगर हमने मोड़नी है तो वो उनको अगर चलानी भी होता है ना सीधा सीधा, आपने देखा होगा वो ऐसे ऐसे हिलाते रहते हैं। अगर ट्रक या बस में कभी सफ़र किया हो तो, यानी कि बस वगैरह में करा हो तो, क्योंकि ट्रक और बस का सेम होता है, हालांकि Power Steering भी आने लग गया तो उसमें देखा होगा आपने अगर सीधी भी चल रही है ना तो उनको ऐसे ऐसे करना पड़ता है, और इसके अंदर अगर सीधी चल रही है तो चाहे छोड़ भी दो अगर अलाइनमेंट सही हो, मैं ये नहीं कह रहा, प्लीज़ मेरी यानी कि जो मैं कहता हूँ उनको फॉलो मत करना। यानी कि जैसे मैं कह रहा हूँ अलाइनमेंट सही होती है, कोई कोई टेस्ट करता है तो वो ना करना जब यानी कि हैवी ट्रैफिक में हो, कहीं आप सोचो कि ये कह रहा है तो चलो करके देखते हैं, कहीं अपनी गाड़ी का नुकसान कर बैठो, तो ऐसा नहीं करना, मैं आपको सिर्फ कह रहा हूँ। तो वो बार बार हमें कंट्रोल करना पड़ता है। इसमें हम क्या करते हैं, थोड़ा सा छोड़ भी देते हैं, अगर हाईवे वगैरह पे चल रही है गाड़ी और सीधी लेन में चल रही है तो हम छोड़ देते हैं, थोड़ा रिलैक्स भी फील कर लेते हैं, थोड़ा कॉन्फिडेंट फील करते हैं। कहने का मतलब ये है मैनुअल स्टीयरिंग से ज़्यादा हम कॉन्फिडेंट इसमें अच्छा लगता है। तो अब आ जाती हैं इसके नुकसान की, यानी कि चलो अब जो उसके फ़ायदे हैं मैनुअल के, मैनुअल के ये फ़ायदे हैं, देखो थोड़ी सी गाड़ी सस्ती पड़ जाती है हमें मैनुअल स्टीयरिंग की। तो देखो आजकल के टाइम में कोई नहीं लेता, जो होते हैं ना वो पिकअप वैन वगैरह और बस ट्रक, तो उनके अंदर होते हैं। तो देखो जो इसके नुकसान है वो उसके फ़ायदे बन सकते हैं, और जो उसके नुकसान है वो इसके फ़ायदे हैं। यानी कि जो Power Steering के फ़ायदे हैं वो उसके नुकसान है मैनुअल स्टीयरिंग के, और जो मैनुअल स्टीयरिंग के नुकसान है वो फ़ायदे हैं Power Steering के। तो देखो अगर कभी ख़राब हो गया Power Steering तो क्या होता है, गाड़ी चलाने का मन नहीं करेगा, क्योंकि आदत पड़ रखी होती है हमें सिर्फ इसकी कि हम Power Steering पर ही निर्भर रहें। गाड़ी नहीं चला पाओगे अगर एट the time कोई फॉल्ट आ गया, हालांकि आता नहीं है, कोई ट्यूब वगैरह लीक होगी तब आ सकता है। और देखो जो मैनुअल स्टीयरिंग होता है उसका ये एक तो फ़ायदा हो गया। मैनुअल स्टीयरिंग से क्या होता है, हमारी एक्सरसाइज होती रहती है हाथ की, हमें पूरा घुमाना पड़ता है, हाथ वर्किंग में रहता है। हालांकि ऐसे भी हो जाती है जब हम मोड वगैरह लेते हैं तो उसमें ज़्यादा एक्सरसाइज हो जाती है हमारी। तो यही होते हैं मैनुअल के, इतने एडवांटेजेस नहीं होते अगर मैं अपनी सलाह दूँ तो। तो अब देखो इसके नुकसान बता देता हूँ सिर्फ, उसके तो बता दिए थे मैनुअल के क्या होते हैं, अब इसके बता देता हूँ। इसके नुकसान ये है, अगर एट the time कोई फॉल्ट आ गया तो देखो कहाँ कहाँ गाड़ी लेते फिरोगे, आदत है नहीं हमें सिंपल स्टीयरिंग चलाने की, तो चला नहीं पाओगे गाड़ी। दूसरा ये, अगर गाड़ी का कभी कोई काम हो गया यानी कि स्टीयरिंग व्हील वगैरह का, तो मोटा खर्चा आएगा। कोई रोड वगैरह में कमी आ गई, कोई फ्लूइड वगैरह कम होगी तो मोटा खर्चा आता है इसका। यानी कि जो स्टीयरिंग का काम होता है वो महंगा होता है। फिर ये लास्ट पॉइंट है जो मेरा इसका डिसएडवांटेज, इसका डिसएडवांटेज क्या है इसके, इसके बता रहा हूँ पावर के। तो देखो लास्ट में है तो ये होता है क्या, देखो जो मोटर वगैरह होती है ना इसकी, थोड़े उसके चांस रहते हैं कि ख़राब हो जाए जल्दी, हालांकि इसकी हो ही नहीं है, तो थोड़ा सा डर सा बना रहता है कि कहीं मोटर वगैरह ख़राब ना हो जाए, क्योंकि वो क्या करते हैं, जो आपने देखा होगा दिल्ली वगैरह में कैसे मस्टंडे होते हैं जो अपनी गाड़ी का कैसे नुकसान करते हैं, वो आपने देखा होगा कैसे रश ड्राइविंग करते हैं, इधर घुमाएंगे इधर घुमाएंगे, यानी कि वो ये नहीं देखते कि गाड़ी का क्या हार्म पड़ रहा है, उससे मोटर ख़राब हो जाती है। ऐसे नहीं होती, पानी लगने से भी हो जाती है, हालांकि लगती नहीं क्योंकि कवरेज इसकी इतनी अच्छी और की है, इधर ही लगी होती है ये जो है ना, इधर जो नीचे असेंबली है।
तो बस यही था मेरा आज का वीडियो का टॉपिक। तो अब देखो मेरे को बारह मिनट हो गए गाड़ी में बैठे हुए बिना एसी के। तो आप देख लो इतनी गर्मी में एक तो वीडियो बना रहा हूँ और ऊपर से रिस्पॉन्स बनाए तो कितना बुरा फील होता है। तो वीडियो पूरी देखना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक का शेयर दबा देना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, लाइक का बटन दबा देना, शेयर करना दोस्तों के साथ जिससे कि नॉलेज मिल पाए उन्हें भी। और कमेंट करके बताना कि अगली वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए, किस टॉपिक पर अगली वीडियो चाहिए। आपने करा ही नहीं, पहले भी मैंने आपको इतनी बारी कहा तो ना तो आप मेरे साथ शेयर कर पाते कोई चीज़, ठीक है। मैं जो बना रहा हूँ बस वही आप देखते हो। तो आपके मन में कोई भी डाउट है, आप जैसे कि मेरे पास आया था, नाम पता नहीं उनका क्या था, उन्होंने मेरे से पूछा कि सर इंजन लाइट ऑन होगी वैगनार की, तो मैंने देखो तुरंत उनको बता दिया। तो आप भी मेरे को कोई टॉपिक तो दो, मैं उनके ऊपर आपको इतनी अच्छी वीडियो बना के दूंगा। हालांकि मेरे पास बहुत जनों ने कमेंट किया है कि आप इसकी सीएनजी और पेट्रोल का माइलेज टेस्ट करो, तो देखो थोड़ा सा करूँगा, थोड़ा सा बिजी चल रहा हूँ, ये नहीं है कि मैं भूल गया, है मेरे मन में याद है मेरे को। तो देखो थोड़ा सा एक तो बिजी होता है ना पर्सन, तो वो थोड़ा सा टाइम नहीं निकाल पा रहा। अब भी मैं थोड़ा बहुत ही टाइम निकाल पा रहा हूँ, थोड़ा सा चैनल पे आपने देखा होगा इतना एक्टिव नहीं है, एक दो दिन से ही होया है, क्योंकि थोड़ा सा बिजी चल रहा था मैं। एक तो थोड़ा सा वेकेशन पड़ रखी थी तो थोड़ा सा बाहर भी गया हुआ था, कार यहीं पे थी क्योंकि फादर को पीछे से काम होता है तो कार यहीं छोड़ गए थे, वैसे ही चले गए थे हम। तो इस चक्कर से मैं वीडियो भी नहीं बना पाया। तो अब थोड़ा सा एक्टिव हूँ तो अब थोड़ा सा रिस्पॉन्स नहीं आ रहा, तो रिस्पॉन्स दें थोड़ा सा वीडियो पे, लाइक शेयर सब्सक्राइब सारा कुछ कर दे और जल्दी से वन के करवा देना प्लीज़, क्योंकि एक साल भी होने वाला है चैनल को और अभी मेरा आधा भी टारगेट कंप्लीट नहीं होया, तो बहुत बुरा लगता है। एक तो इतनी गर्मी में वीडियो भी बनाओ, फिर ऊपर से रिस्पॉन्स ना आए, फिर वही थोड़ी सी डिप्रेशन सा होता है थोड़ा। तो thank you for watching. थोड़ा सा देखो मेरे को भी सपोर्ट करो जिससे कि हमारी थोड़ी फैमिली बड़ी हो पाए। वन के करवा दो प्लीज़।